हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। आज एक सितंबर 2020 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ आई है, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने एक डाटा रिलीज़ किया है कि इंडिया की जीडीपी जो है फर्स्ट क्वार्टर के अंदर 23.9% तक वो डाउनफॉल हुई है। इस तरह के डाटा को लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं है, एक अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पर कि हमारी इकोनॉमी कैसे मूव कर रही है वो हमारी अंडरस्टैंडिंग उस पर होनी चाहिए। तो इसमें बताया गया कि कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट न केवल इंडिया में बल्कि पूरी दुनिया के अंदर दिखाई दे रहा है और उसके बाद लॉकडाउन हुआ, उसकी वजह से बहुत सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है वो होल्ट हो गई, एक तरीके से रुक गई। उसके बाद हमारी इकोनॉमी में स्लो डाउन होना स्वाभाविक सा था, नेचुरल था। लेकिन ये इसका जीडीपी पर कितना डैमेज हुआ है उसको अंडरस्टैंड करने के लिए एक वर्ड यूज़ किया गया है कि इंडिपेंडेंट इंडिया के बाद पहली बार ऐसा हुआ कि भारत की इकोनॉमी इतनी ज़्यादा डाउनफॉल हुई है, ठीक है, क्योंकि इतना बड़ा क्लोजअप जो है इकोनॉमी का, दुनिया से कट आउट होना, ट्रेड नहीं होना, ये सारी चीज़ें पहली बार हम देख रहे हैं। इंडियन इकोनॉमी जो है वो एक तरीके से ऐसे साइकिल के अंदर है जिसमें डिमांड्स जो है वो नहीं है, ठीक है। हम लोग पुश आउट तो कर रहे हैं कि सप्लाई साइड को बढ़ाने के लिए, लेकिन डिमांड एक्चुअली में नहीं है। टैक्स रेवेन्यू कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, टैक्स कहाँ से कलेक्ट होगा जब उसमें हम लोग डिमांड ही नहीं होगी लोगों के बीच में। तो फाइनेंस कमीशन जो है, फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन, उसके एडवाइज़र हैं श्रीवास्तव, डी के श्रीवास्तव, उन्होंने कहा कि इकोनॉमिक रिवाइवल होने के लिए अभी छः क्वार्टर एटलीस्ट चाहिए प्रॉपर इसको रिवाइवल करने में। तो एक लंबा पीरियड हमें देना पड़ेगा, हमें स्पेंड करना पड़ेगा इकोनॉमी के रिवाइवल्स को लेकर। यहाँ पर एक टर्म यूज़ की गई है finance commission, fifteenth finance commission. आप लोगों को नीचे कमेंट करना कि फाइनेंस कमीशन इंडिया के कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट के अंडर ये आता है, वो आप नीचे कमेंट करेंगे, सॉरी आर्टिकल के अंडर आता है, ये आप कमेंट करेंगे। और फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन इस टाइम पे कौन है वो आप नीचे कमेंट करेंगे, ठीक है। इसके बाद जीडीपी के अंदर बताया गया कि फाइव टू सेवन परसेंट का कॉन्ट्रैक्शन हो सकता है, लेकिन ये ऐसा नहीं कि पहली बार हुआ, और 1979-80 के अंदर भी ऐसा हुआ था, और इससे पहले 1965, 68, 72, 73 के अंदर भी इस तरह की चीज़ें हमें देखने को मिली थी, ठीक है। लेकिन वो जो कॉन्ट्रैक्शन था वो कम था क्योंकि हमारी उस टाइम जीडीपी भी कम थी, लेकिन आज जीडीपी बढ़ी है तो ये नंबर भी हमारा बड़ा इसमें हुआ है। इसके अलावा हर एक सेक्टर में कहीं ना कहीं जो है खासकर construction, trade, hotel, transport, communication, service sector, इन सेक्टर्स में एक तरीके से डाउनफॉल हमें देखने को मिला है। और केवल एक सेक्टर जो है एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो एक तरीके से ग्रोथ रेट शो कर रहा है। तो आप लोगों से UPSC कई तरह के सवाल पूछ सकते हैं, और न केवल UPSC, आप दूसरे कोई भी एग्जाम देने जा रहे हो तो एग्रीकल्चर सेक्टर पर मल्टीपल क्वेश्चन हो सकते हैं, चाहे क्रॉप्स को लेकर हो, चाहे अलग अलग सेक्टर्स में हो। तो एग्रीकल्चर बहुत इंपॉर्टेंट एक सेक्टर आपके लिए होगा। और रिसेंटली एक इंडेक्स रिलीज किया गया था, IIP, index of industrial production करके, 2011 और 12 इसका बेस ईयर है बेसिकली, और इसमें 8 कोर इंडस्ट्रीज़ को इंक्लूड किया जाता है। आप लोगों को सेकंड क्वेश्चन आप लोगों को कमेंट करना है कि इसमें 8 कोर इंडस्ट्रीज़ कौन कौन सी और इसको कौन रिलीज करता है। कंटिन्यू दो क्वेश्चन है, फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन कौन है और फाइनेंस कमीशन जो है इंडिया के कौन से आर्टिकल में कॉन्स्टिट्यूशन में इसका इसका डिस्कशन किया गया है। सेकंड क्वेश्चन कनेक्ट करेगा, ठीक है, कि आईआईपी जो है वो कौन रिलीज करता है और इसमें 8 कोर इंडस्ट्रीज कौन कौन सी है वो कमेंट करेंगे आप नीचे। इसके अंदर अगर ये सबसे इम्पोर्टेंट ये इंडेक्स होने वाले हैं, इन पर बहुत बारीकी से नज़र रखनी होगी, तभी हम अपने क्वेश्चंस का जो वेटेज है, स्कोर का वेटेज जो है वो इंक्रीज कर सकते हैं। सेकंड इम्पोर्टेंट न्यूज़ है पंगोंग तसो लेक, जो हमारा एक इशू चल रहा है चाइना के साथ ईस्टर्न लद्दाख वाले रीजन में, तो वहाँ पर उनकी आर्मी ने कोशिश करी, पीएलए ने, कि वो बॉर्डर को क्रॉस करे या फिर एक जो डिसएंगेजमेंट की जो साइट मेंशन करी गई थी दोनों तरफ से, उसको क्रॉस करने की कोशिश करी। यानी जो चीज़ें एस्केलेट नहीं हो रही, चीज़ें जो रिसोल्व होने का नाम नहीं ले रही इंडिया और चाइना के बॉर्डर पर, तो उसी के बारे में यहाँ पर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई गई। हालांकि चाइनीज़ साइड जो है वो हमारे ऊपर एलिगेशन लगाती है, लेकिन रियलिटी ये है कि चाइना के बॉर्डर्स, चाइनीज़ फोर्स जो है वो एक तरीके से अटैम्प्ट करती है इंडिया के जो पर्टिकुलर मेंशन किया गया कि इस ये एरिया इस कंट्री का, ये एरिया इस कंट्री का, वहाँ से क्रॉस करने की कोशिश करती है। और इसी से रिलेटेड एक न्यूज़ है कि चाइना ने 1000 स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया लद्दाख में, वो कहीं ना कहीं उसका कंट्रोल है। ये चीज़ें बताती हैं इंटेलिजेंस एजेंसीज। इसमें चाहे वो देपसंग प्लेन्स का एरिया हो, चोशल का एरिया हो, इसके अलावा जो लद पंगोंग तसे लेक का जो मामला है उसके ऊपर भी उन्होंने कहीं ना कहीं ऑक्यूपाई करके बहुत सारा रीजन। तो इसके बारे में दोनों तरफ से, चाहे डिप्लोमेटिक हो चाहे मिलिट्री लेवल पर बातचीत हो रही है, लेकिन चीज़ें रिसोल्व अभी भी नहीं हुई। तो इसीलिए बोला जा रहा है कि इंडिया जो है पहली बात तो चीज़ों को रिसोल्व करने के लिए काम करेगा, लेकिन इंडिया अपनी स्ट्रेंथ को भी इंक्रीज़ करेगा किसी भी प्रकार की चीज़ें या किसी भी प्रकार के चैलेंज को काउंटर करने के लिए। इंडिया के सामने दो तीन चैलेंज इस टाइम है। पहला तो इकोनॉमी अपने आप में एक चैलेंज बनी हुई है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के बाद रिवाइवल करना इतना ईजी नहीं है। दूसरा चैलेंज क्या है कि सिक्योरिटी रिलेटेड, चाहे चाइना हो चाहे वो पाकिस्तान हो, इनकी तरफ से एक तरीके से सिक्योरिटी थ्रेट इंडिया को इस टाइम पे बना हुआ है। और थर्ड इम्पॉर्टेंट है अनएम्प्लॉयमेंट का एक इश्यू बहुत बड़ा है, और अनएम्प्लॉयमेंट जो है उसको लोगों को रोज़गार प्रोवाइड करना एक बड़े चैलेंज होंगे गवर्नमेंट के सामने। लेट्स सी क्या चीज़ें इसमें होती है।
इसके बाद प्रशांत भूषण का एक मामला कोर्ट में चल रहा था और उस मामले में हमने काफ़ी डिटेल से चीज़ें पढ़ी थी। इन्होंने कुछ ट्वीट्स किए थे जिसमें current chief justice of India और जो इनके पूर्व में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे उन पर एक तरीके से एलिगेशन लगाया था करप्शन का। तो कोर्ट ने इसको स्कैंडलाइजेशन, स्कैंडलाइजिंग द कोर्ट यानी एक तरीके से कोर्ट का अवमानना, कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट का केस इन पर लगा और इसके बाद इनको बोला गया था कि आप माफ़ी मांग लीजिएगा, लेकिन इन्होंने माफ़ी नहीं मांगी तो एक, एक नॉमिनल फ़ाइन इन पर लगाया गया एक, एक रुपये का और कुछ दिन के लिए कोर्ट में जो है वो जो लीगल प्रोसीडिंग वो नहीं कर पाएंगे और कुछ टाइम के लिए हो सकता है इनको सज़ा भी हो। खैर वो चीज़ें हैं, नॉर्मलाइजेशंस की तरफ है, लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या क्रिटिसिज्म जो है कोर्ट का करना अपने आप में कोर्ट ऑफ कंटेम्प्ट हो जाता है, तो इस पर बहुत सारे डिबेट्स डिस्कशन हो सकते हैं, लेकिन जो न्यूज़ है उसको हम यहाँ पर यहीं पर जो है इसमें लिमिटेड इस एक न्यूज़ है उसको कवर करेंगे। इसके बाद हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट जो थे प्रणब मुखर्जी, वो कल उनका देहांत हो गया और कई दिनों से बीमार चल रहे थे। तो प्रेसिडेंट ये अच्छे खासे इनकी इमेज थी, भारत रत्न से इनको नवाजा गया था और ये माना जाता है कि जब ये प्रेसिडेंट थे तब एक स्ट्रॉन्ग लीडर के रूप में ये उभरे, स्ट्रॉन्ग प्रेसिडेंट के रूप में उभरे। कई सारे मिनिस्ट्रीज़ को इन्होंने होल्ड किया और कई सारे इन्हों डिसीजन जो है वो स्ट्रॉन्ग माने जाते हैं। तो इनके बारे में हम डिटेल से अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से एक बेसिक सी न्यूज़ है, ठीक है। इसके बाद पेज नंबर 12 पे दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। पहली तो नागालैंड में जो इशू चल रहा है उसको रिजोल्यूशन होने का नाम नहीं ले रहा है और नागा ग्रुप जो है, फ्रैक्शन जो है वो एक तरीके से एलिगेशंस लगा रहे हैं वहाँ के गवर्नर साहब पर कि आप उनको हटाया जाए और जो बेसिक असम अकॉर्ड है उसको जो डिटेल जो है साझा की जाए, उसके डिटेल्स के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड करवाया जाए पूरे स्टेट्स के अंदर। खैर इसके बारे में अब बहुत सारी चीज़ें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, फ्रैक्शंस का क्या रिक्वेस्ट है क्या नहीं है और वहाँ के गवर्नर साहब क्या बोलते हैं उनके बारे में कई सारी चीज़ें हैं जो गवर्नमेंट, गवर्नर, वहाँ के फ्रैक्शंस ग्रुप जितने भी हैं जो अलग से एक नागालैंड की डिमांड करते हैं कि सेपरेट कंट्री हो, उन सारी चीज़ों के बारे में उनके क्या क्या इश्यूज़ हैं उनके बारे में हम ऑलरेडी जो है डिस्कस कर चुके हैं। कंटिन्यू टच में बने रहेंगे तो आप इसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे। सेकेंड इंपॉर्टेंट है इंडिया एंड चाइना के रिलेशनशिप के बारे में हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री यानी विदेश मंत्रालय मंत्री ने क्या कहा उसके बारे में कुछ कुछ चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। तो उन्होंने कहा कि जो दो बड़ी कंट्री होती है, खासकर दो बड़ी कंट्री, दो सोसाइटी और बिलियन प्लस कंट्री जो हैं, उनमें अगर कोई भी कंट्री जो होगी उन पर इक्विलिब्रियम यानी एक तरीके से समानता का रिलेशन जो होना चाहिए। अगर कोई भी कंट्री पावरफुल होती है तो उसका पूरे एरिया में, पूरे ज्योग्राफीज में, जियोपॉलिटिकली जो है उसका चेंज, उसका इम्पैक्ट हमें देखने को मिलेगा। उसी के बारे में इन्होंने डिटेल से चीज़ें बताई। इसके बाद जब उनसे पूछा कि क्या यूएस और इंडिया के रिलेशनशिप का मजबूत होना एक तरीके से चैलेंज है, दोनों चाइना का एग्रेशन जो बढ़ रहा है तो उसके बारे में उन्होंने बताया कि इंडिया और यूएस का रिलेशनशिप जो है वो उनकी सिमिलरिटीज़ है कई सारे इश्यूज पर, इसीलिए बढ़ रही है। टू प्लस टू डायलॉग की बात करें, टू प्लस टू डायलॉग में क्या होता है बेसिकली DEFENCE और फॉरेन मिनिस्टर जो है बातचीत करते हैं, ठीक है, तो दो उनके दो हमारे, तो कई सारी कंट्रीज से हो सकती है, केवल यूएसए के मामले में नहीं है। तो इन्होंने कहा कि दोनों के रिलेशनशिप में फ्लेक्सिबिलिटी होनी ज़रूरी है और अगर यूएस जो है हमारे DEFENCE सेक्टर में, हमारे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो हम उसका वेलकम करेंगे। और जो 101 आइटम जो है इम्पोर्ट का हमने बैन लगाया है उसके लिए ज़रूरी एक प्लेटफॉर्म और इक्विपमेंट जो है फ्लेक्सिबल इन्वेस्टमेंट जो है वो हो, और ताकि मार्केट के अंदर एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करवाई जा सके जो भी इन्वेस्टर्स होंगे, ठीक है। इसके बाद वर्ल्ड वाले सेक्शन में दो तीन ऐसी न्यूज़ है जिसके साथ हमें मैप भी कवर करना अच्छे से। पहला यूएस और इसराइल का डेलीगेशन जो अबू धाबी के अंदर वो हिस्टोरिकल विजिट के अंदर आया। रिसेंटली हमने देखा कि अब्राहम अकॉर्ड साइन किया गया। अब्राहम अकॉर्ड के अंदर बेसिकली यूएई और जो है इसराइल, इनके बीच में डिप्लोमेटिक टाइज को जो है साइन किया गया। यूएई जो है ऐसी पहली अरबियन कंट्री बनी है, सॉरी गल्फ़ कंट्री जिसको बनी है जो डिप्लोमेटिक टाइज इसके इसराइल के साथ होंगे। तो अब बेसिकली जो भी उसके प्रोसीडिंग है उसके लिए उनके ऑफिसर, उनके मिनिस्टर जो हैं एक दूसरे के साथ बातचीत करेंगे, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन इसके बाद चीज़ें कैसे बदल रही है उसके बारे में थोड़ा हम पढ़ेंगे यहाँ पे। यहाँ पर अगर हम बात देखें तो रिसेंटली हमने ये डिस्कशन सुना था, कल ही पढ़ी थी ये न्यूज़ कि इसराइल के प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि दूसरे अरब कंट्रीज से बातचीत होनी शुरू हो गई है या उनसे साथ सीक्रेट मीटिंग जो है वो हो रही है। और इसके बाद अबू धाबी ने क्या किया है कि वहाँ पर जो प्लेन है सी रूट, एक तरीके से फ़्लाइट के लिए जो रूट है वो एक तरीके से उनको प्रोवाइड करवाया था, ताकि एयर स्पेस प्रोवाइड करवा दिया था ताकि फ़्लाइट जो क्रॉस कर सके। इसराइल की प्लेन्स को ये एयर स्पेस बिल्कुल प्रोवाइड नहीं करते थे, लेकिन ये पहली बार हुआ है चेंज यहाँ पर हमें देखने को मिला है। तो हो सकता है कि इसके बाद यूएई के बाद जो इसराइल के सऊदी अरबिया के साथ भी रिलेशनशिप अच्छे हो सकते हैं। इसके बाद क्योंकि यूएई इसराइल के डिप्लोमेटिक टाइज की बात करें तो अरब कंट्री में सबसे पहले इजिप्ट से और उसके बाद जॉर्डन और यूएई जो है वो थर्ड ऐसी कंट्री होगी, ठीक है। तो इसके बारे में चीज़ें हैं जो नॉर्मलाइज होती हुई दिखाई दे रही है। हालांकि कुछ गल्फ़ कंट्रीज़ हैं जिसमें कतर, बहरीन है, वो इन्होंने अभी कहा कि हम इस तरह के मूव को फॉलो नहीं करेंगे। और तो अरब कंट्रीज़ के अंदर भी एक तरीके से क्रिटिसिज्म आपस में देखने को हमें मिल सकता था। पूरी जियोपॉलिटिकल यहाँ पर चेंज होती हुई हमें नज़र आएगी। अगर हम मैप की बात करें तो बड़ा इंटरेस्टिंग सा मैप है इनका। हमने कई बार डिस्कशन किया है गल्फ़ कोऑपरेशन काउंसिल, ये ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जिसके बारे में सवाल हो सकते हैं, ओपेक पे सवाल हो सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज़ के मामले में। तो कई सारे कई एंगल से क्वेश्चंस की बनने की पॉसिबिलिटी होती है। तो यूएई की अगर हम बात करें तो ज्योग्राफिकली ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि ईरान के साथ अरब कंट्रीज़ के रिलेशन इतने अच्छे नहीं हैं, तो ये एक दूसरे के सामने होंगे पर्शियन गल्फ़ में। और अगर गल्फ़ कोऑपरेशन काउंसिल में छः कंट्रीज़ की बात करें तो Saudi, Oman, UAE, Qatar, Bahrain और कुवैत, ये छः कंट्रीज़ हमें देखने को मिलेगी। कई सारी ज्योग्राफिकल लोकेशंस इंपॉर्टेंट हो सकती है, चाहे वो पर्शियन गल्फ़ हो, गल्फ़ ऑफ ओमान हो, या यहाँ पर अगर आप देखेंगे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज हो, तो ये कई सारी चीज़ें, कई सारी जगह जो है लोकेशन जो है न्यूज़ में बनी हुई है, तो इनके बारे में नज़र रखना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एयर स्पेस का खाली करने का मतलब क्या होता है कि फ़्लाइट सीधे यहाँ से यहाँ आ सकती थी, पहले फ़्लाइट यहाँ से होते हुए पूरा घूम के आती थी, तो ये इंडिया के लिए भी बेनिफिट हो सकता है, क्योंकि अगर एयर स्पेस ये सऊदी अरेबिया ने एक्सेस करने का मौका दिया तो इंडिया की फ़्लाइट सीधी यहाँ से यहाँ जा सकती है, जो पहले ऐसे घूम के जाती तो पूरी लंबी होती है फ़्लाइट्स। इसके बाद बाल्टिक कंट्रीज़ के बारे में न्यूज़ है। बाल्टिक कंट्रीज़ ने लुकाशेंको जो करके एक वहाँ के प्रेसिडेंट हैं बेला, बेलारूस के, उन पर सैंक्शन लगा दिया, प्रतिबंध लगा दिया कि वो हमारी कंट्री के अंदर आप नहीं आ सकते। तो तीन इंपॉर्टेंट बाल्टिक कंट्रीज़ हैं, लिथुआनिया, लाटविया और एस्टोनिया। जब जब कोई भी कंट्री न्यूज़ में आएगी हम उन कंट्रीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे, उन कंट्रीज़ के बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर इन तीन कंट्रीज़ का डिस्कशन है, लिथुआनिया, लाटविया और एस्टोनिया। अगर आप देखेंगे बाल्टिक सी को, और बाल्टिक सी के अंदर तीन इंपॉर्टेंट इन कंट्रीज़ के बारे में, तो इन तीन कंट्रीज़ में एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया, ये बाल्टिक सी है, इसके राइट हैंड साइड आपको तीनों कंट्रीज़ जो है नज़र आएंगी, एस्टोनिया, लाटविया और लिथुआनिया। ठीक है, तो जो जो कंट्री न्यूज़ में होगी उनके बारे में पढ़ेंगे। और लास्ट कंट्री जो हम पढ़ने वाले हैं वो है रवांडा। ये अफ्रीकन कंट्री है और यहाँ के जो फेमस होटलियर है उन पर टेरर का एक तरीके से चार्जेस लगे हैं, तो उसके बाद उनको अरेस्ट करने, उनके ऊपर जो भी एलिगेशंस है उसके बारे में न्यूज़ है। तो रवांडा एक अफ्रीकन कंट्रीज़ के बारे में भी हम थोड़ा सा ज्योग्राफिकली देखेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो अगर आप बात देखें अफ्रीका का ये मैप, और अफ्रीका में अगर आप देखेंगे इक्वेटर के जस्ट ऊपर ये कंट्री है, नीचे सॉरी इक्वेटर के जस्ट नीचे कंट्री आपको दिखाई देगी। और इसके साथ हमारे प्राइम मिनिस्टर भी पिछले कुछ सालों में यहाँ पर गए थे, तो काफ़ी पॉपुलर ये जगह है। और रवांडा उसके जस्ट नीचे बुरुंडी है, और लेफ्ट हैंड साइड जो है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो, ऊपर युगांडा और जो नीचे है वो है तंजानिया। तो ये कंट्रीज इसको बॉर्डर टच करती है।
आप ज्योग्राफिकली देखेंगे तो इक्वेटर के जस्ट नीचे ये कंट्री आपको दिखाई देगी और इक्वेटर पर बहुत सारी कंट्रियां हैं जिनके बारे में हमें ज़रूर पढ़ना चाहिए। तो इक्वेटर पर कंट्रियां हों या इक्वेटर पर एक तरीके से जो साइक्लोन के बारे में सवाल होते हैं उसके बारे में हमें इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल UPSC ने पूछा था कि जस्ट इक्वेटर पर जीरो डिग्री पर साइक्लोन क्यों नहीं होते। तो इस तरह के क्वेश्चन जो हैं हमसे पूछे जा सकते हैं और उन सब क्वेश्चंस के लिए हमें तैयार रहना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। इसके बाद बिजनेस सेक्शन में एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है, उसके बाद हम एडिटोरियल देखेंगे। देखिए बिजनेस सेक्शन के अंदर एक रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने लिक्विडिटी को ईज़ करने के लिए, चीज़ों को ईज़ करने के लिए एक रेपो एक ऑपरेशन जो कंडक्ट करेगी जिसके अंदर एक लाख करोड़ रुपए की bank कट कॉस्ट जो होगी उसके लिए वो चीज़ों को नॉर्मलाइज करने की कोशिश कर रही है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो एक स्पेशल ओपन मार्केट ऑपरेशन चलाएगा। ओपन मार्केट ऑपरेशन में बेसिकली क्या होता है कि गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़ को सेल और परचेज किया जाता है ओपनली, ठीक है। उसके थ्रू पैसा एक तरीके से ये भी एक इम्पॉर्टेंट मूव है, अगर लिक्विडिटी को कंट्रोल करने के लिए यूज़ किया जाता है कि पैसा बहुत ज़्यादा मार्केट के अंदर हो तो एक तरीके से सिक्योरिटी जो है वो खरीदी जाती, एक सेकेंड, सिक्योरिटीज़ बेची जाती ताकि पैसा ले और पैसा ज़्यादा कम होने की वजह से सिक्योरिटी जो है खरीदी जाती ताकि पैसा वापस मार्केट के अंदर भेजा जा सके। लिक्विडिटी कंट्रोल करने के लिए एक इंपॉर्टेंट मेजर है ओपन मार्केट ऑपरेशन। इसके अलावा एक और आज आपसे पांचवा सवाल मैं पूछ रहा हूं, और पांचवा सवाल नहीं है ये बल्कि तीसरा ही है, वो दो एक दूसरे से इंटरलिंक है। तो थर्ड क्वेश्चन जो है वो आपसे क्वेश्चन है कि स्टेचुरी लिक्विडिटी रेशियो जो है उसके बारे में आपको बताना है कि स्टेचुरी लिक्विडिटी रेशियो क्या है। ये आप देखेंगे अब स्टेचुरी लिक्विडिटी रेशियो क्या है। UPSC के one of the favourite questions में से एक इस तरह के क्वेश्चन वो पूछता रहता है, तो इसके बारे में आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके अलावा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा कि वो सारी चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहे हैं, मार्केट में गवर्नमेंट के सामने जो चैलेंज है उनको डिस्कस कर रहे हैं और वो जितने भी कंसर्न है उनको जो है वो एक तरीके से एनालिसिस कर रहे हैं। इसके बाद वो फूड एंड फ्यूल प्राइसेस को भी एनालिसिस कर रहे हैं ताकि इकोनॉमी को मॉडरेट किया जा सके, इकोनॉमी को स्टेबलाइज करने पर वो कंटिन्यू काम करेंगे। तो इसी के बारे में उन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी है। तो तीन सवाल आप लोगों से हैं। पहला फाइनेंस कमीशन और फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन कौन और फाइनेंस कमीशन किस आर्टिकल में आता है। एक सेकंड क्वेश्चन जो आईआईपी जो है उसके अंदर कौन कौन से कोर सेक्टर हैं एट, उनके बारे में, और IIP index of industrial production जो कौन रिलीज करता है, तो कनेक्टेड क्वेश्चन है। और थर्ड क्वेश्चन है स्टेचुरी लिक्विडिटी रेशियो, ये बेसिकली क्या है और इसका फंक्शन क्या होता है, इसके बारे में आप नीचे कमेंट करेंगे।
इसके बाद एडिटोरियल वाले सेक्शन में दो दो एडिटोरियल ऐसे हैं जिसके बारे में हमें डिस्कस करना है। पहला यहाँ पर आप देखेंगे तो क्वांटम नोट सोलास, ये प्रशांत भूषण के बारे में एडिटोरियल है जिसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। सेम एक रुपये का फाइन लगाया, पूरी डिटेल दी गई है। इसके बाद जीएसटी रिफॉर्म के बारे में बात करें तो जीएसटी रिफॉर्म के बारे में हमने दो तीन दिन कंटिन्यू जो है जीएसटी के बारे में डिटेल से पढ़े हैं, जीएसटी के बारे में चैलेंज किया, जीएसटी की बेसिक इनपुट भी हमने प्रोवाइड करवाए हैं, बेसिक इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो अब रिपीटेटिव न्यूज़ है, ये 20 दिन चलेगी, उसके बारे में हमें एक्सपर्टाइज करने की ज़रूरत नहीं है, हमें एक्सपर्ट बनने की ज़रूरत नहीं है, जनरल इन्फॉर्मेशन हमें होनी चाहिए। लेकिन दो नए एडिटोरियल है जिसके बारे में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले है द right keys. Right keys के बारे में बेसिकली क्या है, रिसेंटली अनलॉक फोर की गाइडलाइंस रिलीज़ की गई थी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर द्वारा। उसके बारे में है कि बहुत सारी हम देख रहे हैं कि रिसेंटली जो आज ही की न्यूज़ है कि इकोनॉमी जो है वो एक तरीके से कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, एक बेसिक इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो नहीं हो रही है। तो उसके बाद क्या हो रहा है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत सारे सेक्टर्स को रीओपन कर दिया है और इसके अंदर स्टेट हो चाहे वो इकोनॉमिक स्ट्रेस जो हम फेस कर रहे हैं कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक के बाद, ये अनलॉक फोर के प्रोसीजर में कई सारी चीज़ों को अनलॉक किया जा रहा है या एक तरीके से कई सारी चीज़ें अलाउ की जा रही है। 25 मार्च को जब भारत के अंदर 600 केस थे, ठीक है, उस टाइम पर हमने स्ट्रिक्ट जो है इम्पोजिशन किया था लॉकडाउन का, लेकिन अब केसेस कितने हो गए हैं, 78,000 पर डे के आसपास केस पहुंच गए हैं। तो एक बड़ा नंबर है और ये ग्रोथ रेट जो है वो न केवल वर्ल्ड में बल्कि न केवल इंडिया में बल्कि यूएस और ब्राज़ील जैसी बड़ी कंट्री, बड़ी country in the sense Covid nineteen के मामले में नंबर में बड़ी कंट्री, यहाँ पर भी इंक्रीज इतने नहीं है जितने इंडिया के अंदर है। तो कई सारे public transportation like metro services है, पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज को जो वो धीरे धीरे अलाउ किया जा रहा है और जहाँ पर हंड्रेड से नीचे की जो क्राउड होगी उनको भी अलाउ किया जा रहा है। लेकिन इससे एक सवाल उठता है कि हमारा हेल्थ केयर सिस्टम क्या इतना अच्छा है, लेकिन दूसरा सवाल ये भी है कि हमारी इकोनॉमी इतनी अच्छी है कि जो हर एक चीज़ को हम क्लोज़ कर दें और वो फेस आउट कर सकें। थर्ड इंपॉर्टेंट चैलेंज है जॉब्स को लेकर एक बड़ा इश्यूज़ है और स्टूडेंट जो स्कूल्स में, कॉलेज में या इंस्टीट्यूट में नहीं जा पाते उनके लिए high tuition fees, online teaching जो है एक एक्सपेरिमेंटल है, क्योंकि ऑनलाइन टीचिंग पर एक क्वेश्चन मार्क ये भी लगता है कि हर एक के पास ऑनलाइन टीचिंग के लिए जो गैजेट्स होने चाहिए, मोबाइल्स है, लैपटॉप है, कंप्यूटर्स हैं, वो अवेलेबल ही नहीं है। इन सबसे भी ज़्यादा उनको चार्ज करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी जो है, बिजली तक की व्यवस्था कई सारी जगह पर नहीं हो रही है, ठीक है। और बिजली भी तभी होगी ना जब हमारे पास इकोनॉमी कुछ पैसा होगा। हमारे पास पैसा ही नहीं है, इकोनॉमी हमारी खासकर रूरल एरिया में बहुत ज़्यादा डैमेज हुई है क्योंकि सोर्सेज नहीं है एग्रीकल्चर के अलावा, ठीक है। और एग्रीकल्चर में अगर भी अगर आप एनालिसिस करेंगे तो बड़ी संख्या में लोग वहाँ पर लगे हुए हैं, यानी पूरा का पूरा परिवार लगा हुआ, ज़मीन बहुत कम है और मार्जिनलाइज फार्मर जो देखते हैं छोटे किसान, उनका नंबर बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में क्या आउटपुट होगा वो एक क्वेश्चन मार्क हो सकता है। खैर आगे बढ़ते हैं। तो इसमें बताया गया कि लॉकडाउन के बाद मास्क पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना, ये चीज़ें तो चलती रहेंगी, लेकिन स्टडी को कंटिन्यू करना, स्टडी के बारे में, उनके बारे में हाई ट्यूशन फीस, ये सारे कंसर्न को भी हमें एनालिसिस करना पड़ेगा। इन सब के अलावा कई सारी स्टडी पब्लिश करी गई कि इंडिया में जो स्टेट्स हैं उनका नंबर जो है एट परसेंट के आसपास पॉजिटिव रेट पहुंची है। अगर दुनिया की बात करें जब पीक पर थे तो वन परसेंट के आसपास थी न्यूयॉर्क और साउथ कोरिया के अंदर। तो हमारी ये इंडिकेट करता है कि हमने लो टेस्टिंग अभी भी की है और टेस्टिंग को इंक्रीज़ करना एक हमारा इम्पोर्टेंट काम होना चाहिए। इन सब के अलावा वैक्सीन्स कब आएगी ये एक क्वेश्चन मार्क है, लेकिन जो बेसिक है सेफ बिहेवियर को हमें कंटिन्यू करना पड़ेगा। सेफ बिहेवियर का मतलब क्या है कि जैसे मास्क पहनना हो या सैनिटाइजर्स यूज़ करना हो या सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो करना हो, और बिना बात के जो है वो हमें घर से नहीं जाना है। इसके अलावा गवर्नमेंट्स को भी चाहिए कि वर्क फ्रॉम होम इस तरह के कल्चर्स को प्रायोरिटाइज़ करें ताकि क्राउड जो है गैदर ना हो इतनी, और क्राउड गैदर नहीं होगी तो इससे क्या होगा कि हम अभी भी जो मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन से कहीं ना कहीं बच जाएं, तो वो कोशिश हम करेंगे जब तक वैक्सीन्स नहीं होगी, ठीक है। इसके अलावा जो इको फ्रेंडली व्हीकल्स हैं उनको प्रमोट किया जा सकता है, लाइक यूज़ ऑफ बाईसाइकिल्स है। इससे दो चीज़ें होंगी, अगर आप बाईसाइकिल्स यूज़ करेंगे एक तो एनवायरनमेंट फ्रेंडली है, दूसरा क्या है कि आपकी हेल्थ के लिए भी अच्छी ये चीज़ें मानी जा सकती है। तो हमें न केवल इन्फेक्शन को आइडेंटिफाई करना है बल्कि अपने हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ को भी स्केल अप करना, उसके अंदर भी इम्प्रूवमेंट हमें करना है, ठीक है। सेकंड इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है एनवायरनमेंट को लेकर, और एनवायरनमेंट जो है एक नेशनल इशू के बारे में इन्होंने डिस्कशन किया। ये फॉर्मर एनवायरनमेंट मिनिस्टर रही हैं और कांग्रेस की ये मेंबर रही हैं। तो एक चीज़ मैं एडिटोरियल को पढ़ने से पहले बता दूं कि जब भी कोई एडिटोरियल कोई पॉलिटिकल पार्टी लिखे, कांग्रेस, बीजेपी या जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ के कोई भी मेंबर लिखे, तो कहीं ना कहीं उसका अपनी पॉलिटिक पॉलिटिकल पार्टी, हमारी गवर्नमेंट ने क्या किया, इस तरह का झुकाव होना स्वाभाविक सा है। लेकिन हमें इसके अंदर कुछ बेसिक यानी अनबायस तरीका अपनाना होगा। अनबायस का मतलब है कि एक बैलेंस व्यू हमारा होना चाहिए किसी भी चीज़ को लेकर। तो यहाँ पर कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है वो हमें पढ़नी है, और जब भी पॉलिटिकल पार्टी लिखते हैं तो मैं इसको क्रॉस चेक ज़रूर करता हूँ इनके डेटा को लेकर और इस तरह की चीज़ों को लेकर, ताकि एक इमोशनल चीज़ें ना लिख दी जाए। तो यहाँ पर बताया गया बहुत अच्छा एडिटोरियल है ये, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। इसमें बताया गया कि एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन जो है आइडियोलॉजिकल और पॉलिटिकल लेंस से अलग होना चाहिए, और इसके अंदर हमें एनवायरनमेंट रिलेटेड इश्यूज़ को एक हीटेड डिबेटेड यहाँ पर बना हुआ है, हीटेड डिबेट का एक पार्ट नहीं बना हुआ है, क्योंकि एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन जो नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया था, खासकर जो एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट को लेकर। उसके बाद कई, कई सारी चीज़ें हैं जो डिस्कशन हो रही है, जिसके अंदर ये बोला जा रहा है कि एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट जो है खासकर एनवायरनमेंट को ही डैमेज करने का एक रीजन बन सकता है। तो इन्होंने कुछ फैक्ट्स और फिगर के थ्रू एनालिसिस किया है कि हम लोग एनवायरनमेंट के मामले में हमारी गवर्नमेंट कितना अच्छा काम कर रही है। इसको इसी चीज़ से समझा जा सकता है कि हमारा एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स जो है वो इतना अच्छा नहीं है। अगर कंपेयर करें तो 2000 ये 18 की बात है, दो साल में एक बार रिलीज़ किया जाता है। 177 कंट्री में से, सॉरी 188 में, 180 में से 177 हमारा नंबर था। हालांकि 2020 में जो जून को रिलीज़ किया गया था एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स, वहाँ पर हमने थोड़ा इम्प्रूव किया है, लेकिन हमें इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कैसे हम एनवायरनमेंट में परफॉर्म कर रहे हैं। अगर हम एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स की बात करें तो दो यूनिवर्सिटी, यूएस यूनिवर्सिटी येल और कोलंबिया, ये कोलैबोरेशन करते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से और यूरोपियन कमीशन से। इन चार ऑर्गेनाइजेशन या चार ग्रुप्स के थ्रू येल और कोलंबिया यूनिवर्सिटी और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और यूरोपियन कमीशन, ये चारों मिलकर जो पब्लिश करते हैं। और इसके बाद इन्होंने डिटेल्स बताई कि कैसे 2006 में हम 118 नंबर पे थे, 2010 में 123, 2014 में 155, यानी हम कहीं ना कहीं एनवायरनमेंट परफॉर्मेंस में हमारा इंडेक्स, हमारी जो रिपोर्ट्स है इंडेक्स वो इतना अच्छा नहीं रहा है, राइट। इसके बाद इन्होंने बताया कि रिसेंटली एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट का ड्राफ्ट को लेकर कई सारी चीज़ें हैं और एक तरीके से ये रीज़नेबल नहीं नज़र आता, क्योंकि हम नॉर्थ इंडिया के अंदर विंटर में देखेंगे तो बड़ी संख्या में आपको स्मोक जैसी चीज़ें दिखाई देगी और ये कहीं ना कहीं फेडरलिज्म का जो स्ट्रक्चर है, सेंट्रल स्टेट के जो लॉज है उनको भी कहीं ना कहीं ये वॉयलेट करता है, कहीं ना कहीं उसको भी डैमेज करने की कोशिश करता है। इसके बाद इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों पर डिस्कशन किया। For example forest rights act के बारे में बताया गया, इसके अंदर कई सारे प्रोविजंस किए गए फॉरेस्ट फॉरेस्ट राइट्स को लेकर और इसके खासकर ग्राम सभा या ग्राम पंचायत को लेकर काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं। 42 अमेंडमेंट का इन्होंने डिस्कशन किया कि फॉरेस्ट जो है पहले स्टेट सब्जेक्ट था, लेकिन 42 अमेंडमेंट किया गया। 42 अमेंडमेंट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन ही बोला जाता है। और इसी के अंदर क्या किया गया कि फॉरेस्ट को स्टेट सब्जेक्ट से निकालकर कॉन्क्रीट लिस्ट के अंदर डाला गया। कॉन्क्रीट लिस्ट में अब जो है सब्जेक्ट्स को या जो विषय है उनको इंक्रीज कर दिया गया है। कॉन्क्रीट, यूनियन, स्टेट, ये सारी मेजर लिस्ट हैं। सेवन शेड्यूल में जब आप पढ़ेंगे तो इसके अंदर का कई सारी इन्फॉर्मेशन हमें मिलेगी। और ये को, कोई भी सब्जेक्ट किस लिस्ट के अंदर आता है, यूनियन में आता है, स्टेट में आता है या कॉन्क्रीट में आता है, ये भी सवाल इस बार हो सकता है, क्योंकि हेल्थ, पुलिस, ये सारी चीज़ें जो है काफ़ी न्यूज़ में है और हेल्थ और पुलिस दोनों जो है वो बेसिकली स्टेट लिस्ट के अंदर आती है। और एग्रीकल्चर खुद जो है हाईलाइटेड है कि आज ही हमने इसके बारे में पढ़ा कि ग्रोथ रेट के मामले में एग्रीकल्चर जो सेक्टर कहीं ना कहीं पुश आउट हो रहा है या एक तरीके से हम इंक्रीज कर रहे हैं उसको, वो भी न्यूज़ में, तो वो भी स्टेट लिस्ट के अंदर आता है। तो ये सारी चीज़ें हमें इन्फॉर्मेशन जो इसके बारे में मल्टी डायमेंशनल ऑपरेशंस को फॉलो अप करना पड़ेगा।
इसके बाद बताया गया कि डिफॉरेस्टेशन जो है वो एक तरीके से जो हमारे एनवायरमेंटल पैटर्न है उसके बारे में एक कंसर्न होना चाहिए गवर्नमेंट का कि डिफॉरेस्टेशन से कई सारी प्रॉब्लम्स हमें क्रिएट हो सकती है। और पहले जो स्लैश एंड बर्न झूम खेती की जाती थी, आज भी नॉर्थ ईस्ट के बहुत सारे स्टेट में की जाती है, वो कितना डैमेज करती है, डिफॉरेस्टेशन का क्या इम्पैक्ट हो सकता है उसको हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। और इसमें हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो होता है कि हमें ठीक है कि एग्रीकल्चर इंडस्ट्री सेक्टर को भी प्रमोट करना है, लेकिन उसके लिए हम एनवायरनमेंट को एक तरीके से डैमेज नहीं कर सकते। सस्टेनेबल डेवलपमेंट को हासिल करने के लिए <clears throat> जो एनवायरनमेंट है उसके साथ डेवलपमेंट को एक तरीके से बैलेंस करना पड़ेगा। इसके अलावा इन्होंने एक वर्ड डिस्कशन किया कि निर्मल गंगा के लिए जीरो डिस्चार्ज ऑफ एफ्लुएंट्स होना चाहिए डोमेस्टिक सीवरेज का, बट अविरल गंगा के लिए एक तरीके से कांस्टेंट बैलेंस होना चाहिए between irrigation needs of agriculture and potable water for cities on the one hand and the environment flow of the river on the other. अब निर्मल गंगा और अविरल गंगा इन दो में एक डिफरेंस है। निर्मल का मतलब होता है साफ सुथरी और अविरल का मतलब कंटिन्यूस फ्लो करे वो चीज़ें, ठीक है। तो इरिगेशन सेक्टर में भी नीड है कि उसको बैलेंस बनाना पड़ेगा, हमें रिक्वायरमेंट कितनी है सिटीज़ की, एग्रीकल्चर में कितनी रिक्वायरमेंट है। इसके अलावा एनवायरमेंटल फ्लो होना चाहिए, यानी रिवर का जो नेचुरल फ्लो है उस चीज़ को भी हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। इसके अलावा एनवायरनमेंट से कई सारी चीज़ें रिलेट करती है, पावर्टी रिडक्शन हो सकता है, पावर्टी को एक तरीके से वीक कर सकते हैं, कम एक तरीके से हम लोग कम कर सकते हैं। इसके अलावा सेंट्रल स्टेट और लोकल गवर्नमेंट को भी इंटेलिजेंस मॉनिटरिंग और कॉम्प्लायंस ऑफ लॉ को एक तरीके से उनको तीनों को मिलकर एक तरीके से काम करना पड़ेगा, तभी हम इस तरह के इश्यूज़ को डिस्कस कर कर सकते हैं। और इस तरह की चीज़ें केवल पॉलिटिकल नहीं है, इसमें हर एक सिटीजन्स की, हर एक स्टेट, सेंटर, लोकल गवर्नमेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी इसमें होनी चाहिए। और इन्हीं के बारे में इन्होंने डिस्कशन किया और काफ़ी चीज़ें जो है हमें इन, इन, इन्होंने इन्फॉर्म की, ठीक है। तो एनवायरनमेंट से रिलेटेड बहुत सारे लॉ है, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन लॉ है और, और बहुत सारे environment impact assessment recently news में रहा ही है, तो वो सारी चीज़ें हमें देखने को मिलेगी। और कई सारी कमेटीज इसमें खासकर जैसे वेस्टर्न घाट को लेकर दो कमेटी मैं अक्सर डिस्कस करता हूँ, जिसमें माधव गाडगिल और के कस्तूरी रंगन कमेटी है, तो ये भी काफ़ी न्यूज़ में रही। तो क्वेश्चन कई सेक्शंस में, कई डायरेक्शंस में घूम सकते हैं, तो उन डायरेक्शंस को अंडरस्टैंड करने के लिए हमें मल्टी डायमेंशनल अप्रोच को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। और आज के the Hindu newspaper में फर्स्ट सितंबर में इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगा। और जो दो तीन क्वेश्चन पूछे हैं प्लीज़ उन क्वेश्चंस का ज़रूर आंसर करें, वो क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और क्वेश्चंस में कमेंट करके आप एंगेजमेंट अपनी बढ़ाइए, जिससे हम भी अपनी तरफ से और मेहनत करें। और जहाँ जहाँ करेक्शंस हो, जहाँ जहाँ लगे कि कुछ डेटा गलत बताया गया है तो आप उसको करेक्ट करवाएं, क्योंकि इंपॉर्टेंट है करेक्शन, तो उसमें कोई भी सॉरी बोलने की रिक्वायरमेंट नहीं है। ओवरऑल करेक्शंस होना चाहिए, जहाँ जहाँ लगे कि गलत हुआ या गलत स्टेटमेंट बोली गई है या फ्लो में कुछ गलत वर्ड यूज़ किया गया है या प्रोनाउंसिएशन या जो भी प्रॉब्लम्स आए उसको आप आइडेंटिफाई करेंगे और नीचे कमेंट करेंगे, ठीक है। एक ओवरऑल डेवलपमेंट हमारा भी होना चाहिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ बात करें तो, ठीक है। तो ये थे आज के the Hindu newspaper की कुछ इंपॉर्टेंट एनालिसिस और उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे से स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। तो थैंक यू ऑल, जय हिंद।